हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे पीरियड जब ख़त्म हो जाते हैं तो सही समय कब होता है जब हम प्रेग्नेंट हो सकें। तो आज की इस वीडियो हम आपको बताने वाले हैं क्योंकि आपके लिए सब में ज़्यादा ज़रूरी है। जो महिला प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही है तो उनके लिए खास करके हम ये वीडियो बना रहे हैं, क्योंकि इस वीडियो कहीं भी कट करके ना देखें और शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखें और इस हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें।
सो गाइस, वीडियो का टाइटल और थंबनेल देखकर आप समझ चुके होंगे कि इस वीडियो हम आपके साथ क्या शेयर करने वाले हैं। सो गाइस, उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि हमारी शादी को समथिंग ढाई साल हो गया है और हमें एक बेबी भी है जो कि अभी लगभग नब्बे दिन का है। आप कह सकते हैं कि वो अभी तीन महीने का है। तो गाइस, हम अपनी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा खुश हैं और हम चाहते हैं कि इस संसार में सभी महिलाएं खुश रहें। तो आज की इस वीडियो हम आपके साथ शेयर करेंगे कि पीरियड्स के बाद कौन सा सही समय होता है जिसमें कि आप प्रेग्नेंट हो जाएं। उससे पहले गाइस, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक करने का, सब्सक्राइब करने का कोई भी पैसा नहीं लगता है, तो कृपया करके इस काम को ज़रूर करें ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सो गाइस, देखिए, काफ़ी सारी महिलाएं क्वेश्चन करती रहती हैं और कमेंट में उनका रिप्लाई करना बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, तो उसके लिए वीडियो बनाया जा रहा है। सो गाइस, देखिए, आपको पता होगा हर महिला के पीरियड होते हैं और पीरियड लगभग तीन से चार दिन चलते हैं, किसी के पाँच दिन भी चलते हैं। तो गाइस, जैसे ही आपके पीरियड बंद हो जाते हैं उसके तीन से सात दिन के अंदर अगर आप रिलेशन बनाते हैं तो Pregnancy के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसका एक छोटा सा कारण है कि आपकी बच्चेदानी का मुंह उस समय पर खुला होता है, जिससे कि स्पर्म अंदर जाने में आ, मदद मिलती है और Pregnancy के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। दूसरा समय होता है ओवुलेशन का, क्योंकि आपने ओवुलेशन ओवुलेशन बहुत सारी महिलाओं के मुंह से, बहुत सारे यूट्यूबर्स के मुंह से सुना होगा कि ओवुलेशन डे पर आप रिलेशन बनाएं, Pregnancy जल्दी ठहरती है। तो ओवुलेशन क्या होता है उसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। सो गाइस, हर महीने एक महिला एक एग रिलीज करती है, एक अंडा बनाती है, जो कि महीने में सिर्फ एक बार होता है और उसे हम ओवुलेशन डे कहते हैं। तो उस समय पर अगर आप रिलेशन बनाएं तो वहाँ पर भी चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। आई होप गाइस, छोटा सा वीडियो था, आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी कहीं से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक करने से कुछ नहीं होता, खाली ये वीडियो और लोगों तक पहुँचता है, वीडियो वायरल होता है। तो आई होप कि आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और जो लोग कह रहे थे कि सर हमने आपका बेबी नहीं देखा, स्क्रीन पर जो आप फोटो देख रहे हैं ये हमारे बेबी का फ़ोटो है।